अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। सो मैं लेके आई हूँ फ्रेंड्स आपके लिए एक छोटी सी रेमेडी, वो भी अपने नेल्स को क्लीन रखने के लिए। तो ये देखिए मैं अपने नेल्स को क्लीन कैसे करती हूँ, मैं आपको दिखाती हूँ। सबसे पहले ले लूँगी मैं वन बाउल और उसके अंदर मुझे चाहिए वन स्पून जो है नेल रिमूवर। वन स्पून मैं इधर नेल रिमूवर का ले लूँगी फ्रेंड्स। मैं जब भी nail paint लगाती हूँ तो मैं ये लाजिम यूज़ करती हूँ फ्रेंड्स। इससे बहुत ही हमारे जो है नेल्स वाइट रहते हैं और जितनी भी डर्ट पिलाहट सब निकल जाती है। सो मैंने वन स्पून लिया है नेल रिमूवर का और हाफ़ स्पून मैं ले लूँगी बेकिंग सोडे का, यानी कि मीठा सोडा। मैंने हाफ़ स्पून ये ले लिया है। और फ्रेंड्स मैंने हाफ़ स्पून ही कोलगेट पेस्ट ले लेनी है। ये देखिए हाफ़ स्पून मैंने पेस्ट का ले लिया है। अगर आपके पास कोलगेट नहीं है, सेंसोडाइन है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों ही बहुत अमेजिंग है अपने नेल्स को क्लीन करने के लिए। सो मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी फ्रेंड्स। ये देखिए मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अब मैं इसको साइड पे रख दूँगी और मैं सबसे पहले अपनी nail paint को रिमूव करूँगी। अच्छे से अपनी nail paint को पहले रिमूव कर लेना है, फिर उसके बाद ये पेस्ट अप्लाई करना है। सो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने अच्छे से nail paint को रिमूव कर लिया है अपना, बिल्कुल क्लीन कर लिया है। और मैं नेल्स देख लें कितने पिलाहट और कितना ज़्यादा ये ब्लैकनेस आई है मेरे नेल्स पे। ये nail paint हम जब भी यूज़ करते हैं तो यही इशू आता है फ्रेंड्स कि हमारे नेल बहुत ज़्यादा येलो हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा डार्क ब्लैक हो जाते हैं। इसको अच्छे से ब्रश की हेल्प से मैंने पेस्ट को लगा के अच्छे से अप्लाई कर लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, साथ ही मैं अपने नकल्स पे भी इसको ब्रश की हेल्प से लगा रही हूँ, क्योंकि इसमें पेस्ट है और इसमें बेकिंग सोडा है, वो हमारे नकल्स को भी क्लीन करता है। और लास्ट पे मैंने हैंड वॉश करके कोकोनट अप्लाई कर लेना है। और नेक्स्ट डे हमारे नेल्स बहुत ही शाइन करेंगे और बहुत ही ब्राइट लगेंगे। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक।